हेलो स्टुडेंट्स आज की क्लास में हम पढ़ेंगे वही ग्राफ के क्वेशन्स को स्लोप को बट अब यह जो टॉपिक है यह थोड़ा बहुत में रिलेट करना शुरू करते हूँ आपके मोशन से एक बार दुबारा से रिवाइज करते हैं स्लोप क्या है बेटा वाई एक एकसेस और एकसेस के बीच में बनने वाला कोई भी ग्राफ का मतलब है कोई लाइन या कोई कर ठीक है उसका टेन ठीटा जो लिया जाता है रेफरेंस एकसेस के साथ उसी को हम स्लोप कहते हैं टेन ठीटा का मतलब क्या है बिटा राइट एंगल ट्राइंगल बनाया जाता है उसमें sin theta, cos theta, 10 theta ये properties थोड़ी बहुत मैंने बताई है एक बार हलका सा यहाँ पर भी समझ लीजे 10 theta का मतलब क्या है मान लो कि ये ऐसा करता हूँ, मैं इसे तोड़ा सा अलग समझाता हूँ चीक है, आप बार समझने की दोस्ट करिएगा ऐसा मान लो कि ये कोई एक displacement और time का graph बना रहा हूँ यहाँ displacement, यहाँ पर time अब इसके बीच में कोई ऐसी एक graph मिला ये हमारे y और x axis के बीच में जो भी line या जो curve मिल रहा है straight line या curve मिल रहा से graph कही है अब ये graph हमारे reference axis अब देखना मैंने आगे बताए भी है most of the cases, your reference axis will be the time reference axis के साथ क्या angle बना रहा है तो reference axis को तो touch नहीं कर पा रहा है तो parallel shifting पड़ी है इसको आगे की ऊपर की दरफ shift कर दीजिए और 10 theta, cos theta ये सारी चीज़े कहां follow होती है right angle triangle में अब right angle triangle तो नहीं बन रहा है बस इतना पता लग रहा है यह angle बन रहा है अब अगर उस angle को हम कुछ भी ले लें तो अगर उसका मैं 10 theta देखनू अगर मान लो ये 30 degree है तो जो 10 30 होगा वो represent करेगा slope को 10 30 मतलब 1 upon root 3 slope की value 1 upon root 3 होगी आगे मैं इसी चीज में समझाऊँगा slope होगा क्या ठीके अब ज़र इसी को यहां समझने की कोशिश करें कि right angle triangle बनाना है तो एक तो ये देखिए ये angle जिसके साथ बन रहा है वो तो है base मतलब इस पे बनने वाली perpendicular अभी तक नहीं बनाए गई यते काम करो perpendicular बना दो इसके उपर बन गया right angle triangle तो ये वाली side होगी perpendicular ये वाली side होगी base तो इतनी length ये length किसके बराबर है यहां तो time 0 है यहां time कुछ होगा t1 यहां होगा t2 तो ये change in time होगा और ये क्या होगा यहां पर time है final time यहां पर initial time final minus initial के बराबर होगी ये लें तो ये मतलब होगी delta s 10 theta को थोड़ा सा याद करके पढ़ो 10 theta is always perpendicular upon base मैंने एक जगह लिखवाया था न पंडित बद्री प्रशाद हर हर बोले सोना चांदी तोले तो उसी concept में आपको perpendicular upon base मिलेगा तो perpendicular theta की opposite side मतलब इस particular case में delta s और base जो है वो हुई delta t delta s upon delta t क्या होती है velocity अगर यह बहुत छोटे से time के लिए ले लूँ तो ds upon dt वो होगी velocity मैं आपको differential की मदद से चीजों को समझाने की कोशेश करूगा differentiation of any quantity will always give you the slope आपको slope provide करती चलेगी और एक sequence पढ़ेगी हलका हलका थोड़ा सा समझ में आ रहा होगा और सारे discussions के अंदर होते रहेंगे मैं समझाता चलेगा अब आप यहाँ देखिए तो ये तो हमने पुरानी definition पढ़िए mostly or in motion the axis जो reference axis है ना वो आपकी time axis होगी ये ध्यान रखिएगा most of the cases निया motion, force and law of motion इनमें आपकी जो reference axis है वो time ही होगी मतलब angle measurement time से किया जाएगा time axis से graph की तरफ आएंगे और अगर slope को measure करने के लिए clockwise जा रहे हो तो वो आपका negative लिया जाएगा ध्यान रखना हमेशा ना acute वाला portion measure के अपनी के लिए movement होता है मतलब एक line है ना इसको भी तोड़ा समझ लीजिए जो को यहाँ भी आपके confusion ना हो इनको समझा देता हूँ जैसे देखो यह है आपका displacement time और यह कोई लाइन है यह से cut करें अब यह reference है reference axis से ऐसे घुमूंगा तो यह तो anti clockwise है यह भी तो reference है एसे घुमूंगा तो clockwise तो हमेशा जो आपको move तो करना है reference axis से graph की तरफ लेकिन हमेशा किसको measure करोगे acute angle को याद कर लो अच्छे से vectors में भी बताया था ना से 180 degree के बीच वाला हमें acute जो होगा ना उसको में measure करेंगे उसके लिए movement चेक करेंगे तो acute के लिए movement कैसा anti clockwise मतलब इसका slope होगा positive और भी concept है लेकिन हम movement से पड़े और concept में थोड़ी दिक्कत आ सकती है अब समझ लिए differentiation of any quantity will always represent the slope will always give the slope किसी भी term का differentiation करोगे तो आपको slope ही मिलने वाला है और एक order याद करें कुछ बताया था है मैंने higher value lower value displacement को differentiate करोगे तो आपको मिलेगी velocity इसका differentiation करा तो आपको मिलेगी velocity velocity का differentiation करा तो आपको मिलेगा acceleration और acceleration का differentiation किया तो आपको मिलेगा जर्क लेकिन यह वाली quantity तक आपको पढ़ना नहीं है तो order यही है हमारी यह smaller quantity है यह उससे higher है यह उससे higher यह इससे higher है अगर हम इसमें small से higher order की तरफ move करें तो हमें step by step differentiation करते वे जाना पड़ेगा एक बार differentiation करूँगा इसका तो velocity मिलेगी तो next में differentiation करूँगा तो acceleration इसका एक और बार differentiation करूँगा तो जर्ग अगर reverse order में आप आते हो तो हमारी ये चीज integration से हो क्योंकि differentiation का उल्टा होता है हमेशा measure किया जाएगा time वाली axis से थोड़ा सा समझेंगे इन सब चीजों को आगे आगे चलते वे ठीके इस order को याद रखना displacement velocity acceleration jerk याद कर लेना displacement velocity acceleration jerk acceleration तक भी याद कर लो तो बहुत बढ़िया है ठीके चलो reverse order आपको front एक याद हो गया reverse में कोई नहीं है reverse अरो लगा लेंगे ज़र आप समझते हैं टेंजेंट लाइन क्या होती है देखो बेटा सी लाइन ड्रॉ करते हैं जो इस curve को इस point पर एक ही जगे पर touch करें समझना इसका मतलब क्या है ठीक है इसका मतलब यह है कि मान लो यह आपका graph था ठीक है यह graph बना displacement time वैसे न आप यहाँ displacement बोल रहा हूं कहना गलत है कहा जाता है position time displacement तो change in position होती है distance भी change in positions जो है उन सभी को add करो displacement में तो positive negative लिया जाता है distance में सारे add ही होती है ठीक अब इस point पर इस particular point पर मुझे इसका slope देखना है तो कोई एक ऐसी line ड्रॉ करो जो इससे अगर इस point पर हमें slope पता करना है तो कोई एक ऐसी line ड्रॉ करो जो इससे सिर्फ इस पर ही touch करे ठीक है तो वो ऐसी line बनीगी यह यह से इस पी point पर ही touch करे अगे देखूँगे तो दो point पर touch नहीं कर रही एक Pॉइंट पर तो यह जो है ना यह कहलाएगा slope यह कहलाएगा tangent slope तो भी निकाले अब slope निकालने के लिए क्या है जो आपकी tangent है करो के case में क्या है slope हर एक point पर अलग-अलगा तो यह जो tangent है इसके लिए हम time access की parallel shifting कर लेते है तो ये जो angle है ये इसका 10 theta आपको slope देगा अब उसको निकालने का वही तरीका ये तो actually जिसके साथ angle बनता है वो तो base होता है तो इसके उपर एक perpendicular drop कर दो ठीक है ये delta s upon delta t तो 10 theta is equal to delta s upon delta t ये चीज़ क्या होगी velocity या speed को represent करेगी ठीक है यही चीज़ हम पढ़ रहे है ठीक तो ये भी जो line यहां बनी है इसे tangent कहा जाएगा tangent क्या है curve अगर आपका graph है तो curved graph के case में curve को एक point पर touch करने वाली line को हम लोग क्या कहेंगे tangent और tangent जो हमारी reference access जो कि हम time access लेंगे उसके साथ जो angle बना रही है उसी को हम कहेंगे slow ठीक है बहुत छोटे और basic से question आते हैं एक छोटा सार reference basic question समझ ले है ना जड़ा देखिएगा और समझने की कोशिश करिएगा अगर आपको इस pencil से है ना प्रियरली नहीं से मुझ में आ रहा हो देखने में दिक्कत पुरी हो तो मैं एक बार पैन चेंज कर देता हूं कि आपके लिए कमफोर्टेबल हो सब्सक्राइब हो सब्सक्राइब ठीक है एक चोटे से question को example के तो सब्सक्राइब ठीक है जैसे कि यह एक graph है ठीक है पोजीशन टाइम ज्यादा बेटर होता है पोजीशन कहना और accurate होता है पोजीशन कहना एस के रिप्रेजेंट कर रहा है पोजीशन लिगन आपको ना पर सब्सक्राइब कर रहे हैं तो समझेगा कि ऐसा मान लेते हैं कि इससे question ऐसा जाएगा यह एक car A यह दूसरी car B which car is moving at higher speed पता करो कुछ नहीं दिया anything कुछ भी नहीं दे रखा तरीका क्या है हमने क्या कहा था कि curve में तो हमें tangent बनानी होती है यहाँ पर straight line है tangent बनानी की जरूवत नहीं है सीधा सा क्या करो straight line को time axis से parallel shifting से जोड़ो जोड़नी की जरूवत भी नहीं है क्योंकि यह जो आपका graph बना है straight line graph जो बना है वो अपने आप ही time axis से जोड़ रखा है तो car B के लिए जो angle बन रहा है वो है theta B और car A के लिए जो angle बन रहा है वो है theta A ठीक है तो हम क्या देख पा रहे है theta A is greater than theta B और याद यह रखना reference axis time axis कहीं यह उल्टे लिखे वे होंगे तब angle उस तरफ से नापना ऐसा नहीं है कि हमेशा horizontal x axis से measure करोगे angle that means slope will be measured only from the time axis याद रखेगा theta 1 is greater than theta B theta A is greater than theta B तो जहां आपका 10 theta होता है न थीटा बढ़ेगा तो 10 theta भी बढ़ेगा 10 theta A is also greater than 10 theta B और आपको पता है displacement या position time graph के अंदर जो आपका 10 theta है वो होता है slope 10 theta is slope ठीके और slope होता है velocity के equal अगर frame में नहीं आया हो तो मैं यह बता रहा था यहाँ पे theta A is greater than theta B तो theta बढ़ा होगा तो उसमें 10 theta भी बढ़ा होगा trigonometric के table की अलग-अलग values पे check करोगे तो पता लगेगा 10 0 पे 0 होता है 30 पे 1 by root 3 होता है 45 पे 1 होता है तो देखे 0 0 पे 0 30 पे आपका 1 by root 3 0 से बढ़ा ठीक है 45 पे 1 वो 1 by root 3 से बढ़ा तो आपकी value increase होती जारी आगे भी check करेंगे तो 90 तक value increase करती है हमारा angle जो है एक first quadrant में ही रहने वाला है तो सीधा सीधा हमें यहां से पता क्या लग रहा है velocity of a is greater than velocity of b क्या कोई value दी नहीं observation based question होता कहा जाता है इन्हें अगला देखते हैं तो अब जड़ा हम इसी में आगे की term को चलते है remember करना यह sequence में बता भी चुकाओं इस class की starting में sequence होता है displacement displacement को differentiate करोगे तो आपको मिलेगी velocity velocity का differentiation करोगे मतलब इस quantity का differentiation करोगे तो आपको acceleration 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 का differentiation करोगे तो जर्क यहां तक जानी की जरुवत नहीं है ठीक है आपको मिलेगा तो यहीं तक ठीक फिर भी मैंने आपको बता दिया है अब बात करते हैं इसका उल्टा है integration मतलब आप acceleration का integration करोगे तो आपको velocity मिलेगी तो अचोज यहां करोगे जर्क का acceleration reverse order में जर्क का किया आपको कोई दो एक्सिस की बीच में ग्राफ मिलेगा उसमें integration हमेशा जो ग्राफ है और time access है इनके बीच में आने वले एरिया को करेगा ठीक है यह अभी समझ में ना भी आए एक दो क्वेश्चन समझोगे जब क्लियर होगा यह order मैंने लिखा है देखो जर्क अब इनके साथ dt multiply करें क्योंकि reference axis का derivative रहता है अपरेटर में जो dx dt जो है reference axis के according आए जर्क को dt से multiply क्या तो acceleration सुद्खुद सोचिए acceleration से lower order क्या होता है velocity तो आप acceleration का integration करोगे velocity velocity से lower order क्या होता है displacement तो velocity का integration करोगे तो displacement मिलेगा अब graph में यह चीज़े कैसे यह मैंने इसलिए बता है इससे आपको समझ में आ सके कि आपकी क्या time आने वाली है और यह चीज़े यह जो दो equation देख रहे हो यह वाली और यह वाली equation यह आपकी equation of motion है general equation of motion चाहे constant acceleration हो चाहे आपकी variable acceleration हो आगे इन चीज़ों को पढ़ेंगे हम लोग अब ज़रा इस चीज़ को समझाता हूं कि integration कैसे area को represent करता है ज़रा समझते है यह graphical line है एक graph है ठीक है इसमें मैंने दोनों चीज़े एक साथ ही समझा रखी है ठीक तो ऐसा करते हैं ठीक है तो अभी आपको यह एरिया वाला concept है यह इस question के तुरु समझ में आ जाएगा थोड़ा सा concentrate करके रखेगा स्टार्टिंग में थोड़ा हाड लगे गाई ठीक है ज़र देखिए यह आपका कोई a-b graph है लेकिन यहाँ पर जो आपका graph यह velocity और time access के बीच में है ठीक है अगें दुबारा से देखो integration always give area below the graph मतलब graph और time वाली access के बीच में जो area आ रहा है अब इसमें समझें यह actually dotted line बाद में बनाई है इसको अभी आपको पनाना सीखना पड़ेगा graph आपका a से लेके भी तक है ठीक है तो आप से question में अगर बोल दे calculate displacement तो देखिए velocity time से आपको displacement आना है तो time तो reference है उसको चोड़िए velocity से displacement आना है तो आप कहां जा रहे हो lower order पे lower order पे जा रहे हो मतलब area निकालना है अब area तो इस line का तो हो नहीं सकता तो अब देखो इस line के starting और end point देखिए starting point, end point इन दोनो और end point को time वाली एक्सिस मतलब जो हमरी reference एक्सिस से उससे जोड़ना है बट जोड़ना ऐसे है कि जो line इस से जोड़ेगी वो time axis के साथ perpendicular बनाए तो यहां से एक ऐसी line draw करो करो time axis के साथ perpendicular बनाए यह दूसरी line भी time axis के साथ perpendicular बनाए यह दोनों line जो हमने imaginary बनाई है अगर यह time axis के साथ perpendicular होंगी तो definitely आपस में एक दूसरे के parallel बन जाएंगी यह properties आप पढ़ोगे कि जो दो parallel line होती हैं उनके अंदर या तो यहां देखे corresponding angles जैसी चीज़ पढ़ी है कि यहां 90 है तो इस तरफ भी 90 होगा तो यह वाला एंगल यह वाला एंगल corresponding angles है corresponding angle equal है तो यह दो लाइन पैरल होगे तो यह इस तरह से connect करना है दूबार से समझेए जो graph की line है उसके starting and end point उसे आप reference access से कुछ इस तरीके से जोड़ोगे कि वह line reference access के उपर perpendicular हो पूरे motion के अंदर force and law of motion के अंदर आप जो पढ़ोगे वहां पर time access reference ले जाएगी ठीक है concept भी समझा देंगे कौन सी कैसी अभी त्यांडर के time access reference access तो line को जो इससे जोड़ा जाएगा इसके perpendicular होनी चाहिए time access के तो आपका बनेगा यहां पर trapezium इस trapezium के अंदर जो area आ रहा है वो रिप्रेजेंट करेगा जो integration से term आई थी क्या थी integration से velocity time हमें निकालना है displacement तो यह चीज कैसे आ रही है integration से अगर आपकी integration से आ रही है term तो area निकालो अगर वो term differentiation से आ रही है तो आप क्या निकालो slope निकालो यह फिर अगर आप से lower order की चीज पूछ रहा है तो integration area निकालो अगर higher order की चीज पूछ रहा है तो आप differentiation slope निकालो ठीक है यह चीज मैंने यहां बताए भी है connect a and b to the time axis such that line must be perpendicular to the time axis यहां पर लिखके भी बताया है area under the graph इसे represent करेगा slope of the time graph with time axis अगेन एक बार और समझे यसे displacement अच्छा यहां पर एक और बात करते हैं कि velocity time graph है अगर मैं इसका slope निकालना चाहूं ठीक है अब अगर इसी में आपसे यह जो है यह कह देता है कि इसका slope क्या show करेगा देखिए ज़रा slope का मतलब क्या है velocity और time इसका slope मतलब differentiation तो इसका differentiation करके देख लेगे reference axis की terms में होगा मतलब d by dt मतलब यह dt जो है यह differentiation और integration तो में के case में आपको help करेगा reference का हम लोग उसे derivative का reference मना जाता है यह से with respect to कहते हैं डिफ्रेंशेटिंग with respect to time जैसे integrating with respect to time तो वह reference axis ही होती है तो velocity का लोग है तो acceleration मिलेगा इसका slope acceleration शोग करेगा मतलब क्या है यह graph है इसको मुझे time axis के साथ देखना है क्या angle बनाएगा तो हम time axis को parallel shift कर लेते हैं तो यह वाला angle जो है वो तो base के साथ बन गया तो अब मुझे अगर पूरा triangle triangle obtain करना है यह तो already बनी रखा था वैसे इसको नीचे अगर मैंने base के उपर perpendicular line draw करी यह वाली तो यहाँ पर 90 डिगरी बनेगा यह right angle triangle यह होगा आपका डेल्टा वी यहाँ पर final velocity यहाँ पर initial velocity motion यहाँ से एसे भी है तो डेल्टा वी अपॉन डेल्टा टी अगर आप slope देखते हो या फिर कहें 10 थीटा जिसे slope कर रहा हूं 10 थीटा perpendicular डेल्टा वी अपॉन डेल्टा टी डेल्टा वी अपॉन डेल्टा टी होता है acceleration पढ़ चुके हैं और मुले भी एक बार सारे लिखवा के दुना सेम देखो displacement time graph या position time graph के लिए लदिया वा है ठीक है आप पूछा जा रहा है इसके अंदर कि आप acceleration निकालो ठीक है पर इसके अंदर कह रहा है velocity निकालो velocity निकालना है तो देखिए आपके पास क्या है displacement velocity से higher order slope निकाल लेना ठीक है पॉइंट से perpendicular draw कर लेते हैं मतलब base के ऊपर 90 degree के line draw कर लेते हैं राइट एंगल ट्राइंगल तो 10 theta होगा perpendicular यह चीज यहां से इतनी length final disposition initial position तो यह तो delta s और यह initial time final time यह हो गया delta t तो आपका जो slope है ठीक है slope जो होना चाहिए वो होगा 10 theta 10 theta मतलब perpendicular upon base perpendicular का मतलब delta s upon delta t और यह चीज क्या होगी velocity यही तो बताया था अगर आपसे higher order बोल रहा है तो slope निकालो slope के represent करेगा differentiation ठीक है differentiation आपको clear पता है s का और t के respect में differentiation करोगे तो आपको velocity मिलेगी ठीक है अब कुछ important graph conversion के बहुत important basic rule देखो इतना घुमा घुमा के कई चीज़े बताई जाती है जाता नहीं घुमाओंगा आपको विकी graph समझने में दिक्कत होती है बच्चों को बाव लगने रख जाता है बेसिक सी एक बात को समझ लेना क्या कि आप यह देखो सबसे पहला हम लोग जो graph देख रहे हैं वह है displacement time graph या फिर मैं इसे न नेक्स्ट वीडियो में प्रेसेंट कर बाता हुआ old देक स्टस्ट विक्तक है औहा हैज कर दोल्ग है औरगवा भी अ़ीर भीर इवशोन का और दोली भीर समझने काम जगे बाता है विक्रीशशराब में टोल्ग रहांने आंबनous पहांने myself प्रों घूरसा है